Hello everyone, welcome back, welcome to Eye Caretaker. I am Doctor Deepak Thakur, consultant optometrist. तो आज की वीडियो में बात करेंगे कि काजल लगाने से बच्चों की आंख में क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं और क्या-क्या काजल की वजह से बच्चों की आंख में हार्मफुल इफेक्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा बहुत सारी रिसर्च में ये भी देखा गया है कि काजल लगाने से बच्चों की बॉडी में भी हार्मफुल इफेक्ट्स आते हैं। तो आज की वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो काजल के अंदर लेड पाया जाता है, लेड हमारी बॉडी के लिए अच्छा नहीं होता। तो अगर बच्चों की बॉडी के अंदर लेड जाता है तो उसके कुछ हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं। जब हम काजल लगाते हैं तो हमारी नेजोलैक्रिमल जो डक्ट होती है, एनएलडी जिसको हम बोलते हैं, इस उसके थ्रू लेड हमारी आंख के अंदर जाता है। जिसके बाद क्या होता है, लेड के अंदर जाने की वजह से बच्चों की बॉडी में अनीमिया की प्रॉब्लम हो सकती है। अनीमिया का मतलब बच्चों की बॉडी में खून की कमी हो सकती है। इसके साथ लेड एक पॉइजनिंग सब्सटेंस की तरह हम लेड को मानते हैं। इसकी वजह से देखा गया है कि बच्चों के अंदर बोन मैरो का भी सप्रेस होना स्टार्ट हो जाता है। उसके अलावा आईक्यू लेवल भी बच्चों का कम रहता है, जिन बच्चों के बहुत ज़्यादा काजल लगाया जाता है। ये सारी प्रॉब्लम लेड की वजह से होती है। इसके अलावा जैसा मैंने बताया, एनएलडी में जब हमारा काजल जाता है, एनएलडी मतलब नेजल लैक्रिमल डक्ट्स, इन डक्ट्स के अंदर जब काजल पहुंचता है तो हमारी डक्ट्स के अंदर भी ब्लॉकेज और इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चों की एनएलडी ब्लॉकेज रहती है। आँख में जब बच्चा सुबह उठता है तो आँख चिपकी मिलती है, बहुत ज़्यादा आँख में गंदगी आती है, तो ये एनएलडी ब्लॉकेज के सिम्टम होते हैं। काजल की वजह से बहुत सारे बच्चों में ये प्रॉब्लम भी देखने को मिलती है। इसके अलावा काजल लगाने की वजह से बच्चों की आंख में चुभन, जलन, खुजली, ये सारी प्रॉब्लम भी हो सकती है। इसके साथ अगर काजल लगाते हुए आप अपने हाथों को प्रॉपर सैनिटाइज नहीं करते या फिर आप अपने हाथों को प्रॉपर वॉश नहीं करते तो हो सकता है बच्चे की आंख में इन्फेक्शन होने के भी चांसेस हो जाएं। बहुत सारे बच्चों में काजल की वजह से परमानेंट क्रॉनिक एलर्जी हो जाती है, मतलब एलर्जी उनकी आंखों में हमेशा के लिए हो जाती है। कभी हो जाती है फिर ठीक हो जाती है, फिर वापस से आ जाती है। तो ये प्रॉब्लम भी देखने को हमें मिलती है। इसके अलावा अगर हम बात करें रिसर्च की, तो मैंने रिसर्च पेपर भी पढ़ा, टाइम्स ऑफ इंडिया का रिसर्च पेपर है जिसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि बच्चों की आंख में जो काजल लगाया जाता है, वो सूरमा जो लगाया जाता है, उनका टारगेट होता है कि बच्चों की आंखों का जो विजन है, जो नज़र है, वो अच्छी हो जाए। उसके साथ बच्चों की आंखें थोड़ी बड़ी दिखें, थोड़ी ब्राइट दिखें, इसलिए हमारे घर में जो मम्मी होती हैं या फिर दादी होती हैं वो हमारी आंखों में काजल लगाती हैं। इसके अलावा टाइम्स ऑफ इंडिया के आर्टिकल में ये भी लिखा हुआ है क्या हमें काजल लगाना चाहिए, तो काजल हमें नहीं लगाना चाहिए। काजल की वजह से जितने भी डॉक्टर हैं वो काजल लगाने के लिए डिसएग्री करते हैं, क्योंकि काजल में लेड, जैसे मैंने आपको अपनी वीडियो में ही बताया कि लेड पाया जाता है। इसमें साफ लिखा हुआ है कि लेड इन्फेक्शन कैरी करता है, लेड की वजह से इन्फेक्शन आपकी आंख में हो सकता है, तो इसलिए काजल लगाना हमारी आँख के लिए अच्छा नहीं होता। अगर हम बात करें होममेड काजल की या फिर बादाम काजल की, दो तरह के काजल होते हैं, एक तो होता है बादाम वाला काजल, एक होता है होममेड काजल। तो दोनों काजल के अंदर ही लेड पाया जाता है। भी काजल घर पे बना हो या फिर कितना भी प्योर हो, पर काजल के अंदर कार्बन तो पाए जाते ही हैं। हम बात करें बेनिफिट्स की, मतलब काजल से क्या-क्या फ़ायदे हमें होते हैं, तो काजल लगाने से बच्चा थोड़ा सा सुंदर दिखाई देता है। इसके अलावा माँ जो लगाती हैं काजल, वो इसीलिए लगाती हैं ताकि बच्चे को नज़र ना लगे। तो आप अगर नज़र के लिए काजल लगा रहे हैं तो आप माथे पे छोटा सा टीका लगा सकते हैं। बहुत सारी जगह पे मैंने देखा है पैरों पे भी टीका लगा। काजल को यहाँ पे यूज़ करना ठीक है, पर अगर हम आँख के अंदर लगाते हैं तो उसके बहुत ज़्यादा हार्मफुल इफेक्ट्स हैं। इसके अलावा अगर बात करें आयुर्वेदा की, तो आयुर्वेदा में बोला जाता है कि काजल लगाना हमारी आँख के लिए बहुत अच्छा होता है, उससे हमारी आंखें बड़ी होती हैं, इसके साथ हमारी आंखों की नज़र भी साफ होती है। तो आयुर्वेदा में मैंने बहुत पढ़ा, बहुत देखा, तो मुझे एक कोई प्रॉपर फैक्ट नहीं मिला कि काजल क्यों लगाना चाहिए। तो आयुर्वेदा में भी अभी तक प्रॉपर फैक्ट नहीं पता लोगों को कि काजल का क्या फैक्ट है। एक रिसर्च में मैंने पढ़ा कि जिन बच्चों के अंदर कफ दोष होता है, उन बच्चों के अंदर काजल लगाने से, कान में तेल लगाने से, इन सारी चीज़ों को करने से कफ का जो दोष होता है, मतलब नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं, वो कम होते हैं। तो आयुर्वेदा के अकॉर्डिंग काजल लगाना आँख के लिए अच्छा होता है, पर अगर हम बात करें साइंस के अकॉर्डिंग, तो साइंस के अकॉर्डिंग काजल में लेड पाया जाता है, उसकी वजह से हमारी बॉडी में कुछ हार्मफुल इफेक्ट देखने को मिलते हैं। तो अगर हम बात करें कि साइंस ठीक है या आयुर्वेदा ठीक है, तो काजल अगर आप अप्लाई करते हो तो याद रखें कि काजल प्योर हो। काजल लगाने से पहले अपने हाथ अच्छे से साफ करें, काजल आँख के ज़्यादा अंदर ना लगाएं, बाहर बाहर लगाएं। उसके अलावा ध्यान रखें कि काजल हमारी जो पंक्टम होता है, जो आँख की ओपनिंग होती है जिसके अंदर हमारे ग्लैंड्स जाती हैं, उसकी ओपनिंग तक काजल ना जाए। और काजल लगाने के बाद प्रॉपर कुछ घंटे बाद काजल को अच्छे से साफ कर दिया जाए। तो आयुर्वेदा में भी मैंने बहुत सारी रिसर्च कर, मुझे अभी तक प्रॉपर फैक्ट कहीं नहीं मिला आयुर्वेदा में भी कि प्रॉपर फैक्ट क्या है। तो अगर आप आयुर्वेदा पर बिलीव करते हैं तो काजल यूज़ कर सकते हैं। साइंटिफिक वे के अकॉर्डिंग काजल लगाना हमारी आँख के लिए अच्छा नहीं होता। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।